हलो फ्रेंट्स आज में आपको इस वीडियो में पाकिस्तानी फिल्म दा लेजंट आफ मॉला जट से जुड़ी एक बहुत बड़ी अपडेट के बारे में बताने वाली हूँ तो फ्रेंट्स एक्टर फवाद खान और माहिरा खान और हमसा अलिया बासी की फिल्म दा और घ्रिट सो करोर रुपए था सोमार्को फिल्म के अधिकारिक इंस्टाग्राम एक पोश्ट के सेयर की जानकारी दी गई है दा लेजंट आफ मॉला जट ने पाकिस्तान सिनेमा में की रितिमान प्रज़ दिया है फिल्में दुनिया भर में 8.95 मिलियन डॉलर यानि 73 करोर रुपए से ज्यादा का कारुबार कर लिया है यह कमाई पाकिस्तान रुपए के हिसाब से 200 करोड रुपए से ज्यादा होती है वहीं हम आपको बताते चले कि पोश्ट के मुताबिक फिल्म में घरेलू बॉक्स आफिस 80 करोड और ओवर सीज में 120 करोड रुपए कमा लिया है इस आकडों के साथ अमारा हिकमत और असद खान की प्रोडियोस की हुई यह फिल्म पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा कालेक्शन करने वाली फिल्म बन गई है इसका साथ ही मेकर्स इस फिल्म के अंकट वर्जन को यूक्वे में 2 दिसमर को रिलीज करने की तयारी कर रहे हैं एकसाइटमेंट बढ़ गई थी लेकिन फिल्म ने भी दर्सकों को निरास नहीं किया फिल्म को समिच्छको ने भी सराहा और दर्सकों ने भी काफी पसंद किया वही हम आपको बताते चले कि यह पंजाबी भासी एकस्ट ड्रामा फिल्म बनीज सो अन्वासी में आई कल्ट क्लासिक मौला जट की रीबूट वर्जन है इस फिल्म के जरिये पंजाब की हीरो को दुनिया के दर्सकों के सामने पेस किया गया है फिल्म में फवाद और माहिरा के अलावा हमेमा मालिक, गोहर रसीद, फारिस सफी, अली अस्मत, राहिला आगा, बाबर अली, साइमा, बलोज, सफकत, चीमा, नयर इजाज और रेसम जैसे कई कलाकार नजर आया है इस सूपर हिट फिल्म का निर्देशन बिलाल लसारी ने किया है तो फ्रेंट से पाकिस्तानी ब्लॉक बश्टर फिल्म, दा लेसेंट और मॉला जेट के बारे में आपका क्या कहना है प्लिस कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को लाक शेयर और सस्क्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पैपाई